नमस्कार एवरीवन। फिस्टुला एक ऐसी बीमारी है जिसका मोस्टली लोग एलोपैथिक treatment लेकर के आते हैं और उसे ठीक नहीं कर पाते हैं। सर्जरी करा लेते हैं, फिस्टुलेक्टोमी करा लेते हैं, हैवी एंटीबायोटिक्स ले लेते हैं, न जाने किस तरह की मेडिसिन्स लेने के बाद, कई प्रकार की मेडिसिन लेने के बाद भी उनको जब रिलीफ नहीं मिलता है तो वो होम्योपैथी के पास आते हैं। होम्योपैथी में इसका क्या treatment है, क्या लक्षण मिलेंगे, कौन सी कौन सी ऐसी दवाइयाँ हैं जिनकी सहायता से हम एक्यूरेसी अगर हम बात करें तो हंड्रेड परसेंटली इसे ठीक कर सकते हैं। तो इस छोटे से वीडियो में जो मैं आप सभी का समय ले रहा हूँ, ये समय आप सभी का बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मैं इस बात को ध्यान में रखते हुए मैं कोशिश करूँगा कि वीडियो बहुत ज़्यादा छोटा हो, बहुत ज़्यादा शॉर्ट हो, जिससे कि कम समय में छोटी वीडियो में आपको अच्छी जानकारी मैं दे सकूँ। सबसे पहले समझ लेते हैं फिस्टुला होता क्या है। अगर हम फिस्टुला को अच्छे तरीके से समझ लेते हैं तो आधी बीमारी हमारी वहीं ठीक होने वाली है। देखिए, फिस्टुला का मतलब क्या है? जो हमारा मलद्वार होता है, जो हमारा एनाल कैनाल होता है, यानी कि जहाँ से हम लेटरिन पास आउट करते हैं उसे हम एनाल कैनाल बोलते हैं, मलद्वार कहते हैं। अगर मलद्वार के अंदर या बाहर के साइड में उसके वन सेंटीमीटर के एरिया के आसपास कोई फुंसी होती है और ये फुंसी हमें बार-बार होती है, जैसे अभी हुआ उसके तीन चार महीने बाद फिर से रिपीट हुआ, ठीक हो गई, तीन चार महीने बाद फिर हो गई, फिर ठीक हो गई, दो तीन महीने बाद फिर हो गई, और अपने आप ये रिकरेंटली ठीक हो रही है, आप कोई मेडिसिन नहीं ले रहे, या फिर कई बार कुछ मेडिसिन लेने के बाद में वो ठीक हो जाती है और वो छः महीने बाद फिर से आ जाती है। उसमें हल्का हल्का पानी जैसा पदार्थ निकलना, डिस्चार्ज होना, दर्द होना, उसमें खुजली होना, उसमें ईचिंग इरिटेशन होना, इस तरह के सिम्टम्स आपको मिलेंगे। और जब ये पुरानी होती जाती है, यानी कि किसी मरीज को पाँच छः बार हो जाता है, तो उसके बाद में धीरे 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 गाढ़ा पदार्थ निकलता है जिसे हम पस बोलते हैं, तो उसमें पस का डिस्चार्ज होने लगता है। ऐसी स्थिति में अगर हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो हैवी एंटीबायोटिक्स देते हैं आपको, पेन किलर्स देते हैं आपको, और आपको सिटी एमआरआई स्कैन कराने के लिए सलाह देते हैं, या फिर आपको बोलते हैं कि आप फिस्टुलेक्टोमी करा लीजिए, यानी कि उसकी माइनर सर्जरी करा लीजिएगा, या फिर बोलते हैं कि आप आईएनडी करा लीजिएगा, मतलब कि इंसिजन एंड ड्रेनेज करा लीजिएगा। ये सारे treatment आपको बता देते हैं, लेकिन क्या इन सारे treatment से आपको रिलीफ मिलता है? अस्सी प्रतिशत इसकी बात करें तो ये रिकरेंट हो जाता है फिस्टुलेक्टोमी, यानी कि सर्जरी कराने के बाद में।
काफ़ी सारे ऐसे पेशेंट्स होते हैं, काफ़ी सारे ऐसे पेशेंट्स हमारे पास आते हैं जो कहते हैं कि सर हमने फिस्टुलेक्टोमी करा लिया, आईएनडी भी करा लिया और काफ़ी हैवी एंटीबायोटिक्स भी खाई, उसके बाद में हमें छः महीने बाद फिर से हो गया, एक साल बाद फिर से रिकरेंट हो गया। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है इसे समझने की ज़रूरत है। जो एनाल है आपका, जो एनाल कैनाल है, जो मल द्वार है, उसके अंदर एक ट्रैक बन गया, एक शॉर्टकट बन रहा है, एक गुफा टाइप की बन रही है, एक सुरंग टाइप की बन रही है जो बाहर से लेकर के अंदर की तरफ खुल रही है, जो बाहर से लेकर के अंदर की तरफ खुल रही है, जो एनाल में खुल रही है। जो एनाल मलद्वार है उसके अंदर अगर कोई सुरंग बन जाएगी तो क्या होगा, उससे पस डिस्चार्ज आने लगेगा और कई बार वहाँ से आप जो लेट्रिन स्टूल पास आउट करते हैं, जो फुंसी है, उस ट्रैक से भी कई बार आ जाता है, क्योंकि वो एक सुरंग आर पार हो जाती है, ऊपर से नीचे, अंदर से बाहर के लिए एक, एक सुरंग टाइप की बन जाती है जिसमें से डिस्चार्ज आना कॉमन बात हो जाती है। तो जब एनल कैनाल में आप, अ, स्टूल आएगा, स्टूल पास आउट करेंगे तो वहाँ से भी स्टूल पास आउट हो सकता है, जो कि बिल्कुल बहुत ज़्यादा पतला होगा वो, क्योंकि ज़्यादा ट्रैक नहीं है, ज़्यादा उसकी, अ, डायमीटर नहीं है, तो उसमें से हल्का हल्का फ्लूइड निकल सकता है। अब इसको ठीक करने का सही तरीका ये होता है कि उस द्वार को प्रॉपर तरीके से बंद कर दिया जाए। जब तक ये द्वार बंद नहीं होगा तब तक आपको रिलीफ नहीं मिलेगा, रिकरेंट ये होता रहेगा। तो यहाँ पर आपने एंटी हैवी एंटीबायोटिक्स लिया, आपने पेन किलर लिया और, अ, I N D भी कराया। तो बेसिकली जो treatment होता है, आप जाएंगे एलोपैथिक के पास तो उनके बोलेंगे कि आई I N D करा लीजिए, यानी कि उसमें माइनर सर्जरी होती है, उसमें से जो पस होता है वो निकाल दिया जाता है, हैवी मेडिसिन दी जा, दे दी जाती है। इसके अलावा जब आप नहीं ठीक होते हैं तो M R I, C T scan या जो भी टेस्ट होते हैं वो करा लेते हैं, तो आपको बता दिया जाता है कि आप फिस्टुलेक्टोमी करा लीजिए, यानी कि उसकी सर्जरी करा लीजिए। लेकिन सर्जरी कराने के बाद भी कोई रिलीफ नहीं मिलता है तो फिर आप जाते हैं लास्ट ऑप्शन में होम्योपैथी के पास। होम्योपैथी में कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं जिनसे आप इससे ठीक हो सकते हैं। और अगर आप इसमें फर्स्ट स्टेज में ही अगर आपको फिस्टुला होता है और आप अगर होम्योपैथिक फिजिशियन के पास चले जाते हैं तो आपकी समस्या जो है वहीं के वहीं ख़त्म हो जाती है हमेशा के लिए। लेकिन ऐसा होता नहीं है। अमूमन जब सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट केस बिगड़ जाता है तब होम्योपैथी के पास आते हैं और फिर हम बोलते हैं कि नहीं हमें तो ठीक करके दो, केस हम बिगाड़ के लेके आते हैं। तो यहाँ पर जो मेडिसिन मैं आप सभी के साथ में शेयर करने वाला हूँ और चार मेडिसिन है। सबसे पहली मेडिसिन है एसिडिकम नाइट्रिकम या नाइट्रिक एसिडिकम, एक ही नाम है ये। थर्टी पोटेंसी में हमें लेना है, दिन में तीन बार, सुबह दोपहर एंड शाम को। इसके बाद में जो मेडिसिन आता है कैलकेरिया सल्फ टीडीएस लेना है सुबह एंड दोपहर एंड शाम को लेनी है, मतलब 30 पोटेंसी में दिन में ये भी 3 बार लेनी है। और तीसरी मेडिसिन है मॉस्टिका 30 पोटेंसी, यानी कि इस मेडिसिन को भी आप दिन में 3 बार सुबह दोपहर एंड शाम को ले सकते हैं। लास्ट एंड फाइनल मेडिसिन है साइलिशिया। साइलिशिया मेडिसिन क्या करता है, ये हमारे पस को अंदर से बाहर निकालने के लिए प्रमोट करता है, यानी कि जो अंदर जो पस जमा हुआ है उसे बाहर निकालेगा, जिससे कि आपके जो ट्रैक बना हुआ था, जो फिस्टुला हुआ था, जो सुरंग बनी बनी हुई थी, वहाँ से खाली हो जाएगा, तो धीरे धीरे अंदर से वहाँ पर हीलिंग होगी। यानी कि हमें ऊपर से उसका जो छेद है, उसका जो होल है, उसे बंद नहीं करना है, उसकी जो सुरंग है वो अंदर से हमें बंद करना है। अंदर से जब धीरे धीरे हीलिंग होने लगेगी तो आपकी समस्या हमेशा के लिए परमानेंटली ठीक हो जाएगी। तो साइलेसिया जो मेडिसिन है 200 पोटेंसी में आपको 7 दिन में एक बार लेनी है, वीकली लेनी है, चाहे आप मॉर्निंग में लीजिए या दोपहर में लीजिएगा, 4-5 ड्रॉप्स जो है सीधे टंग पर आप डाल लीजिएगा, लेकिन ध्यान रहे वीकली लेनी है, वीक में एक बार लेनी है और उसका टाइम डिसाइड कर लीजिएगा, सुबह ले रहे हैं तो सुबह, दोपहर ले रहे हैं तो दोपहर लेना है बस। इसके बाद में जो मॉस्टिका जो मेडिसिन हम बता रहे हैं आपको टू थर्टी पोटेंसी में, ये मेडिसिन क्या करता है, उस पस को सुखाता है। तो जब ये पस वहाँ पर सूखेगा धीरे धीरे और साइलिसिया उस पस को बाहर निकालेगा तो आपकी बीमारी और जल्दी ठीक हो जाएगी। आज के इस वीडियो में हमने फिस्टुला के बारे में समझा। मुझे उम्मीद है कि फिस्टुला से संबंधित सारी जानकारी आप सभी को मिल गई होगी। और दूसरा एक अगर कॉम्प्लिकेशन की बात करें तो यहाँ पर कॉम्प्लिकेशन सबसे बड़ा ये होता है कि मरीज को डायबिटीज़ है, क्राउन्स डिसीज़ है, या फिर उसको इंटेस्टाइनल और कोई बीमारी है, तो ऐसे सिचुएशन में फिस्टुला को ठीक होना या ठीक करना या ठीक होने के लिए बहुत ज़्यादा समय लगता है। तो आप पेशेंस रखें और बहुत जल्दी आप अपने जो फिस्टुलास की जो परेशानी है उसे ठीक कर सकते हैं। आपसे निवेदन है कि अगर आप हमारे नए चैनल पर नहीं विजिट किए हुए हैं, उसकी लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं, अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, अगर आप हमसे हेल्थ से रिलेटेड और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमें वहां पर भी सपोर्ट करें, उसकी लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें। Thanks for watching. नमस्कार, जय हिंद।